फिर से स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज आप लोगों के साथ एक नई वीडियो शेयर कर रही हूँ। देखिए पूरी वीडियो अच्छी लगी तो Like, Share and Subscribe ज़रूर करें। देखिए मैंने बेहद सुंदर pillow रेडी किया है, देख सकते हैं आप, काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। इसी तरीके से आप भी घर बैठे सुंदर pillow रेडी कर सकते हैं।
आज कर रही हूँ मैं इस t-shirt का रीयूज। तो देखिए पूरी वीडियो अच्छी लगी तो Like, Share and Subscribe ज़रूर करें और किस तरीके से हम t-shirt का यूज करते हैं।
इस t-shirt को हम गोल शेप में कट करेंगे। इसके लिए आप कोई भी बड़ी थाली या प्लेट ले सकते हैं, इसलिए मैंने बड़ी थाली ले रखी है, तो इसी से मैं कट करती हूँ गोल शेप। देखिए करती हूँ मैं इसकी कटिंग किस तरीके से हमने कटिंग करनी है। पहले हम गोल शेप में निशान लगा लेते हैं, तो इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने इसके चारों तरफ निशान लगा लिया है। अब कर लेंगे हम कटिंग। ये इस तरीके से इसे मैंने गोल शेप में कट कर लिया है। देखिए इसके टू पीस हैं, वन पीस और टू पीस। ये देखिए टू पीस है। अब हमने क्या करना है, अब रखना है इसको हमने इस तरीके से बैक बैक रखने के बाद हम रख देंगे इसके चारों तरफ सिलाई। देखिए चारों तरफ मैं सिलाई लगाऊंगी, सिर्फ इतना एरिया ओपन रखूंगी तो सिलाई लगा के तो इसकी चारों तरफ लगाते हैं हम सिलाई, सिर्फ इतना ओपन छोड़ेंगे साइड से आगे की तरफ सीधा करने के लिए। तो चारों तरफ सिलाई लगा के दिखाती हूँ। तो इस तरीके से कर लेंगे हम चारों तरफ से स्टिच। देखिए मैंने चारों तरफ से सिलाई लगा दी है, सिर्फ दो इंच के करीब यहाँ पर ओपन छोड़ रखा है, तो इसको हम आगे की साइड सीधा कर लेंगे। इस साइड इस तरीके से मैंने आगे की साइड इसको सीधा कर लिया है। अब देखिए इस तरीके से आप इसको डबल फोल्ड कीजिए, फिर इस तरीके से फोर फोल्ड कर दीजिए और इसके सेंटर पर हम एक निशान लगा लेंगे, जिससे कि बाद में हमें सिलने में आसानी हो। तो देखिए ये रहा हमारा बीच का सेंटर, ये देखिए। अब देखिए हमारे पास जो भी बचे खुचे कतरन हैं उनको हम सब इसके अंदर डालेंगे। देखिए जो आ, जो भी बचे खुचे कतरन है उसे छोटे छोटे पीस में आप कट कर लीजिए। जैसे t-shirt का ये साइड का पोर्शन है मेरे पास ये, तो इसको भी मैं छोटे छोटे पीस में कट कर लूँगी और कतरन दिखाती हूँ आपको जो जो डालने हैं मैंने इसमें। ये है मेरे पास ढेर सारी कतरन। अब इसके अंदर हम इनको डालेंगे कतरनों को। देखिए इस तरीके से जो ओपन साइड है उस साइड से अंदर को डाल दीजिए आप सारे कतरन।
देखिए इस तरीके से आप कतरन डाल दीजिए, लेकिन कतरन की जगह आप रुई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
इस तरीके से मैंने सारे कतरन इसके अंदर भर दिए और देखिए कितना सुंदर हमारा ये pillow रेडी हो चुका है। अब इसे किस तरीके से डेकोरेट करना है वो बताऊंगी। पहले जो ये ओपन एरिया है इसको हम बंद कर लेंगे। ये देखिए और काफ़ी ब्यूटीफुल बन के रेडी होगा। अब ये ओपन एरिया को बंद करके दिखाती हूँ। इस तरीके से जो ये ओपन एरिया है इसको हम इस तरीके से हल्का सा कपड़ा अंदर को फोल्ड करते हुए सुई से सिल देंगे।
देखिए इस तरीके से अब मैं इसमें देखिए मेरे पास कुछ स्टोन है तो इनसे इसको डेकोरेट करूँगी। तो देखिए किस तरीके से हम डेकोरेट करते हैं। सबसे पहले आप डाल लीजिए इस तरीके से सुई में तागा। तागा आप पक्का वाला ले लीजिए जो कि थोड़ा मजबूत रहे। तो सबसे पहले हम बीच में अटैच करेंगे एक मोती, फिर साइडों से अटैच करेंगे। देखिए ये लुक भी काफ़ी अच्छा लग रहा है जो कि t-shirt का ही था। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मोती अटैच करते हैं। एकदम बीच पे सेंटर पर हमने निशान लगाया था, उसी सेंटर पर आप मोती अटैच करेंगे।
देखिए इस तरीके से मैंने बीच में एक बटन अटैच किया, वो चारों तरफ से एक चार मोती अटैच कर दिए। इसी तरीके से आप कोई भी बटन अटैच कर सकते हैं। और देखिए इसका लुक काफ़ी सुंदर लग रहा है और एकदम मार्केट टाइप रेडी हुआ है। इसी तरीके से आप घर के जो भी पुराने कपड़े हैं उनका यूज कर सकते हैं और सुंदर से सुंदर pillow घर में ही रेडी कर सकते हैं। मार्केट से भी सुंदर और मार्केट से भी कम प्राइस में यूज कर लेते हैं, बन बन जाते हैं, घर में तैयार हो जाते हैं। और साथ ही घर के कपड़ों का भी यूज हो जाता है, हमें घर के कपड़े भी इधर उधर नहीं फेंकने पड़ते पुराने कपड़े। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को Like Share and Subscribe जरूर करें। इसी तरीके से आप घर पर रेडी pillow कर सकते हैं। Thanks for watching. Please like share and subscribe my YouTube channel. अब मिलूंगी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।